नमस्कार दोस्तों, Ayurveda mfrs chakachak में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही गजब का नुस्खा बताने जा रहा हूँ। इससे पहले आप सभी को और आप सबके परिवार वालों को हैप्पी न्यू ईयर, नया साल मुबारक हो 2022 का। यह वर्ष आपके लिए बहुत ही अच्छा हो। मैं ईश्वर से यही कामना करता हूँ कि यह वर्ष आपके लिए लाभकारी हो, सुखमय हो। और लाभकारी तब होगा दोस्तों जब आप स्वस्थ रहेंगे। तो इस वीडियो में मैं बताने चल रहा हूँ आपको मेथी का उपयोग, मेथी के फ़ायदे। क्योंकि दोस्तों यह वीडियो मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जो मेथी का उपयोग है या करना कैसे है, कब कब करना है और कितनी मात्रा में करना है। क्योंकि कोई भी जड़ी बूटी हो, सबसे पहले तो ये जानना है कि उसका इस्तेमाल कैसे होगा और कितनी मात्रा में होगा, तभी वह लाभदायक होगा, अदरवाइज़ नुकसान भी हो सकता है। फिलहाल ayurveda का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, इसके लिए घबराएं नहीं। दोस्तों हम बात करें आज मेथी के फ़ायदे के, तो वीडियो में जो भी देख रहे हैं यह मेथी का बीज है और ये हरे हरे जो देख रहे हैं ये मेथी का पौधा है यानी पत्ता है। तो आपको मेथी का बीज यूज करना है, ना कि पत्ता। दोस्तों आप जानते हैं हमारी वीडियो पे बहुत सारे, हमारे चैनल पर बहुत सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं जो कि पुरुषों के यौन रोग की समस्या और स्त्रियों के यौन रोग की समस्या के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें यौन रोग के, पुरुषों के यौन रोग की, तो जैसे जिसमें कि हैं स्वप्न दोष, शीघ्रपतन और धातु का गिरना। दोस्तों इसमें मैं बताने चल रहा हूँ कि इन सभी बीमारियों का जड़ से इलाज है मेथी के बीज में, क्योंकि मेथी का बीज बहुत ही ज़्यादा उपयोगी और यह आ, कह सकते हैं कि गुणों से भरपूर होता है। दोस्तों सैपोनिन नामक पदार्थ पाया जाता है मेथी के बीज में। यह बीज अगर आप लेते हैं इसको तो क्या करता है कि यह पुरुषों में जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स होता है, जो सेक्स की क्षमता को या सेक्स को बढ़ाता है, किसी भी इंसान के अंदर sex power को जगाता है, तो वह उसी का काम करता है। तो मेथी का जो उपयोग है, अगर आप अच्छे से इसको करते हैं तो यह आपके अंदर टेस्टोस्टेरोन्स को बहुत ज़्यादा बूस्ट करेगा, जिससे आपके अंदर सेक्स की क्षमता आ जाएगी। और अगर आप shighrapatan से पीड़ित हैं, अगर आप टिक नहीं पाते हैं, तो इससे अच्छा खासा आप परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो दोस्तों हम बात करें इसको कैसे लेना है, तो सुबह शाम आपको, नहीं सुबह शाम नहीं, केवल सुबह ही लेना है और आधा चम्मच से थोड़ा कम ही लेना है आपको इसको पानी के साथ। आप अगर पाउडर बना लें तो पाउडर बना के यूज कर सकते हैं। इसको आप ऐसे ही करिए कम से कम 20 से 21 दिन, फिर फ़र्क देखिए, आप खुद ही देख के चौंक जाएंगे। दोस्तों इसको ठंडियों के मौसम में ही लेना, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है, यानी जो ये मेथी होता है यह गर्म प्रकृति का होता है, इसलिए नुकसानदायक भी हो सकता है आपके लिए। तो इसको ठंडी में ही लेना है, तो इसलिए ठंडी का मौसम है, देर ना करें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर नए हैं, ताकि हम अपने आप, ताकि हम आपको वीडियो देते रहें। धन्यवाद।